हलो फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले हैं आई के एक बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में जो प्रॉलम हमें बीच बीच में हम सभी को कभी ना कभी परशान करती रहती है और जिसके लिए हम आम तोर पे सोचते हैं कि हम डॉक्टर के पास ना जाएं और ये असानी से सुलच जाए इस मामले में ये वीडियो बनाना जरूरी था क्योंकि ये हैं पिंक आई के बारे में यानि कि जब हमारी आँखों में लाली आती है अब लाली आने पे बहुत बार तो ये हमारी प्रॉलम अराम से सुलच सकती है क्योंकि ये बड़ी साधारन कंडिशन्स की वज़ा स लेकिन बहुत बार होती तो सरफ पिंक आई है लेकिन उसके पीछे बिमारी बहुत बड़ी होती है और फिर उसका कोई असान इलाज नहीं होता तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन कंडिशन्स की जिसमें अगर लाली है तो उसे हम घर पे ही अटेंड कर सकते हैं का इलाज घर पे बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए अब यदि सबसे पहली कंडिशन और सबसे कॉमन कंडिशन जो आँखों में लाली पैदा करती है उसकी अगर बात की जाए तो वो है हमारे वातावरन का पॉलूशन यानि की प्रदूशन जब भी हम देखते हैं कि हम आउट में डस्ट जादा है तो हम इसे जादतर लोगों की आँखें पिंक या रिड हो जाती हैं अब अगर तो हमें ये पता है कि सरफ इस एंवायर्मेंट की वजह से हमारी आँखों में लाली है जब हम बाहर गए हैं या हमने कोई टू वीलर चलाया है और गौगल्स और हिलमेट नहीं पहना है तो इन कंडिशन्स में हम जाने से पहले और वापिस आके कुछ दवाईयों का प्रियोग कर सकते हैं इस वीडियो में अब मैं कुछ ब्रैंड नेम्स का नाम लूँगा ताकि आप उन्हें बजार से खरीद भी सकें लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि इ पानेशन इंट्रेस्ट नहीं है और यह स्पॉंसर नहीं यह दवाईयां हैं जिनके मैं सॉल्ट के नाम लूँगा जो है नाफाजॉलिन सॉल्ट और सी एमसी वान परसेंट सो यह दो दवाईयां हैं जो कि हम डॉक्टर की सलाह के बगार भी अपनी डे टू डे लाइफ में यूज कर सकते हैं अगर इनके कुछ ब्रैंड नेम करें तो नेफाजॉलिन अवेलिबल है नेफम नेफम प्लस मीजॉल इन नामों से और सी एमसी कारबाक्सी मिथाइल सेलि होती है इस तरह के नाम से तो यह आप इस्तमाल कर सकते हैं और यदि इनके डालने से अराम आ जाता है और फिर बाद में जब भी हम दुबारा जाते हैं तो दुबारा होता है तो यह इंडिकेशन होती है कि हाँ यह प्रदूशन की वज़ा से हैं लेकिन अगर हमने सोचा कि है यह प्रदूशन की वज़ा से है और फिर हम जब दवाई डालते हैं तो यह ठीक नहीं होती है तो हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए आज कल दूसरा सबसे कॉमन कारण रेड़ाई का है स्क्रीन टाइम स्क्रीन टाइम का मतलब है मोबाइल कंप्यूटर लैप्टॉप टैब टीवी यह जो स्क्रीन है क्योंकि आजकल हमारी जिंदगी का इंपॉर्टेंट हिस्सा बन गई है और हम सभी लोग कई गई घंटे स्क्रीन पर बिताते हैं तो इनकी वज़ा से आँखों में ड्राइनेस आती है और वो ड्राइनेस फिर हमारी आँखों की वेसल्स को करती है जो हमें लाली या पिंक आई के रूप में रिखती है इन कंडिशन्स में भी हम सीमसी वन परसंट को प्राइमरी दवाई मानके डालेंगे जो की रिफ्रेश्ट टियर्ज ऑन टियर्ज इन नामों से मिलती है ताकि कारण डूर हो यानि ड्राइनस ठीक हो और अगर ड लाली है तो फिर नेफजॉल इस तरह की दवाईयां भी इस्तमाल करेंगे यहां तक तो यह कंडिशन्स हो गई जनमें कोई खास बीमारी नहीं है और हम इन दवाईयों के इस्तमाल करके घर में ही इनका ट्रीटमेंट कर सकते हैं इसके बाद आखों में लाली की कुछ और व इन में में बीमारियां है सबसे पहली तो है इसमें आंक हैं लाली के साथ सास्त इसमें आखों में इचिंग या खारिश या कुजली मैसे discussing और साथ में थोड़ावात पानी ऐगा इसprovिर इसके लिए तो आपको ट्रीटमिंट अपने डॉक्टर से इसके इलावा फिर होती है infective conjunctivitis, viral conjunctivitis, bacterial conjunctivitis जिसमें आँख में लाली के साथ discharge या कीचर भी आएगा और आख चिपक भी जाएगी इसका treatment भी आपको अपने doctor के यहां जाके ही कराना है खुद नहीं करना है फिर एक तीसरी हैं जैसे की ग्लुकोमा ग्लुकोमा में भी यानि काले मुतिये में भी आपकी आँख में लाली आएगी लेकिन उसके साथ-साथ आम तौर पे light के चारों तरफ रंगीन घेरा दिखना आँखों में दर्ध होना सिर दर्ध होना ये भी शामिल होगा या एक और बिमारी होती है जिसे हम कहते हैं यूवियाइटिस इस बिमारी में भी आँखों में लाली तो आएगी लेकिन उसके साथ ही साथ देखने में भी धुन्दला पनाएगा और सिर दर्ध होगा आँखों में दर्ध होगा पानी आएगा आँख से इन सब बिमारियों में तो हमें लाली को सीरिसली लेना है और तुरंट अपने डॉक्टर के पास जाना है और ये नहीं सोचना कि हम नेफाज ओले या सीमसी डालके ही अपना काम चला ले इ तो उसमें तो हमें पहले आंक में पानी का चीटा मार लेना चाहिए और फिर मेफाजॉलिन और CMC 1% डाइड्रॉप यूज़ करके अगर ये ठीक हो जाता है तो ठीक है और यदि फारंग बड़ी अभी भी आंक में है तो आपको आई स्पेश्टिस के पास जाके ही उसका कर सकते हैं लेकिन बाकी लाल आंखों में ना तो खुद कोई दवाई ट्राई करें ना ही सिरफ कैमिस से जाके दवाई ले क्योंकि वहां पर आम तो पर आपको फिर स्टिरॉइड ग्रूप की दवाईयां दे दी जाती हैं जो उपरी तो आंक की लाली को ठीक कर देती हैं ल की कंडिशन को डॉक्टर के पास जाके ही ठीक करवाएंगे आई होप यह इंफरमिशन आपके लिए यूस्फुल रही होगी और आप केरफुल रहेंगे अपनी आखों के लाली के बारे में थैंक यू फॉर लिस्टिंग तो इस टॉक